क्या हवाओं का रुख बदल रहा है? क्या इस बार सत्ता परिवर्तन होने वाला है? क्योंकि जो कल तक मोदी मोदी का जाप किया कर रहे थे, वो आज मोदी के खिलाफ खड़े होकर आवाज उठा रहे हैं और ऐसा मैसेज दे रहे हैं जिसे सुनकर यकीन कर पाना बेहद ही मुश्किल हो चला है। जी हाँ दोस्तों, जो खबर दिखाने जा रही हूँ, बताने जा रही हूँ, उसको दिल थाम कर सुनिएगा, क्योंकि आपको भी झटका लगेगा। आप जिस जगह पर हैं उस जगह पर आप एक सेकंड के लिए हिल जाएँगे कि क्या ये सचमुच में यही है, ये गोदी चैनल वाले को आखिर हो क्या गया है। गोद से निकलकर बाहर झांक रहे हैं, गोद से निकलकर पैर फैला रहे हैं और रीढ़ की हड्डी भी मजबूत कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़े गोदी चैनल ने ये मान लिया है कि अहंकार जो है रावण को भी था और उसका अहंकार उसे एक दिन ले डूबा। और ठीक ऐसे ही Zee news जो दिन भर मोदी जाप में लगा रहता था, बीजेपी जाप में लगा रहता था, उसके मालिक खुलकर क्या लिख रहे हैं, सबसे पहले मैं वो दिखाऊंगी, उसके बाद आगे आपको दिखाऊंगी कि स्वतंत्रता, मीडिया की स्वतंत्रता पर ये जनाब बात कर रहे हैं। लगाना झटका आपको 440 वॉट वाला, किस तरीके से ये लोग जो कल तक चाटुकारिता ही करते हुए नजर आते थे, बटुआ में पैसा रखते हैं कि नहीं, कौन से तस्तरी में कौन से चम्मच, कौन से कांटा, कौन सा टॉनिक, कौन सा ये, कौन सा वो करते हुए नजर आ रहे थे, आज वही Zee news के मालिक किस तरीके से अपना सुर बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं। बीजेपी के राज्यसभा टिकट पर भी जा चुके हैं दोस्तों, लेकिन इस बार इनका टिकट काट देने से लगता है मामला बहुत बिगड़ गया है और ये मामला इतना बिगड़ गया है कि अब बात दूर तलक आ गई है। Zee news वाले ने ऐसा ऐसा स्टेप ले लिया है बीजेपी के खिलाफ कि उसे सुनकर और भी आपको आगे झटका लगने वाला है इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले आपको मैं सुभाष चंद्रा का ये ट्वीट दिखाना चाहूँगी, जिन्होंने ट्वीट करके लिखा है, सॉ द प्ले मेरे Ram, a powerful line by dying Ravan. मेरे पतन का कारण मुझे अपने ज्ञान का अहंकार था और राम को अहंकार का ज्ञान था। हम इसे समझकर अपने व्यवहार में बदलाव करने में ही लाभ है। जय भारत। बदलाव करने की बात कर रहे हैं दोस्तों। इसी वीडियो को शेयर किया है श्रीनिवास और लिखते हैं, बीजेपी के 150 के अंदर सिमटने के पहले ही रुझान आने लगे हैं। सुभाष चंद्रा जी ने रावण को पहचान लिया है। आगे देखिए, और भी लोगों ने इस वीडियो को शेयर करते हुए कहा है कि क्या हाल हो गया है, किस तरीके से जो है सत्ता बदल रहा है, रुख बदल रहा है, हवाएं बदल रही हैं और इसका बदलाव सबसे पहले गोदी चैनल्स वालों को ही लग जाता है। और गोदी चैनल्स ने किस तरीके से अपनी बातें रखी है, सबसे पहले मैं आपके सामने रख दूं।
गोदी चैनल्स के सबसे बड़े नेटवर्क जी ने, जी हाँ जी ने, जी नेटवर्क के सभी चैनलों पर मोदी, शाह और योगी की सभाओं व रोड शो को लाइव दिखाना बंद करने का फरमान दे दिया है। ललन पोस्ट के हवाले से खबर निकलकर सामने आई है। ललन पोस्ट लिखता है, जी नेटवर्क के सभी चैनलों पर मोदी, शाह और योगी की सभाओं और रोड शो को लाइव दिखाना बंद करने का फरमान जो है वो हेड ऑफिस से आ गया है सुभाष चंद्रा की तरफ से। Zee News, Zee Rajasthan, Zee Business, Zee Media, WION, Zee Bangla और जी सलाम, जी हरियाणा, जी तमिल, तमाम जो चैनल है जी के, वो तमाम प्लेटफॉर्म पर मोदी योगी की रैली को नहीं दिखाया जाएगा, ऐसा आदेश जी वालों की तरफ से दिया गया है, जैसे ललन पोस्ट के हवाले से खबर निकलकर सामने आई है। वहीं और भी आपको एक और झटका दे दूं कि इस वक्त सोशल मीडिया पर जी का गद्दार करके ट्रेंड भी चल रहा है दोस्तों। जी हाँ, जी का गद्दार करके ट्रेंड चल रहा है और इसमें क्या कुछ लिखा जा रहा है सबसे पहले मैं आपको वो दिखा दूं। संदीप खासा नाम के एक यूज़र हैं, वो लिखते हैं, बड़े दुर्भाग्य की बात है कि प्रेस की आज़ादी में 180 देशों में से भारत एक सौ उनसठवें नंबर पर है। जी मीडिया के जो चेयरमैन हैं सुभाष चंद्रा, वो कह रहे हैं देश की हवा बदल रही है, कांग्रेस आ रही है। इसी तरीके से इनके इसी वीडियो को लेकर जो है लोग शेयर कर रहे हैं कि जी के चेयरमैन ये बात कर रहे हैं, मीडिया की आज़ादी पर, स्वतंत्रता पर बात कर रहे हैं कि बड़े ही दुर्भाग्य की बात है कि हमारा जो मीडिया का जो स्तर है, जो लेवल है, वो 159 पर आ गया है। कभी हमारा जो मीडिया का जो ये था 180 देशों में नंबर अच्छे रैंकों में हुआ करता था, लेकिन अब 180 देशों में भारत 159 नंबर पर पहुंच गया है। इससे बड़ी दुर्भाग्य की बात नहीं हो सकती है, ये सुभाष चंद्रा साहब कह रहे हैं दोस्तों। सोचिए क्या कुछ बीजेपी करने की कोशिश कर रही थी और आपको आज भी देखकर जो है समझने की ज़रूरत है कि गोदी चैनल्स कैसे अपना मन और हृदय परिवर्तन कर लेते हैं। जब उनको लो लाभ नहीं मिलता है तो वो कैसे सच दिखाने की बात करने लग जाते हैं। लेकिन इससे पहले आप सोचिए कि लोगों के अंदर कितना जहर और कितनी नफरत भर चुका है ये तमाम चैनल। यही चैनल था जहां पर बैठकर दिन रात नफरत फैलाया जाता था। इसमें एंकर सुधीर चौधरी डीएनए लेकर आता था, जो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों से नफरत करने के लिए सिखाता था। आज वो चैनल ये बातें कर रहा है कि मीडिया और जो प्रेस की स्वतंत्रता है उसका लेवल बार बार गिरता हुआ नजर आ रहा है। ये बहुत दुख की बात है। दुख की तो बात है, जी हाँ सुभाष चंद्रा जी, दुख की तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन ये सब दुख आप लोगों का ही दिया हुआ है। आप लोगों ने ही देश की जनता के अंदर जहर भरने भरने का कोशिश किया था और कोशिश कर रहे हैं आप जैसे तमाम चैनल वाले।
अब आकर आप कह रहे हैं कि दुख और दर्द आपको नजर आ रहा है। अब आप राम और रावण में अंतर कर रहे हैं। पहले कर लिए होते तो देश जिस कदर नफरत का शिकार हो रहा है, उस नफरत का शिकार नहीं हुआ करता, ना हो रहा होता। धर्म के नाम पर लोग एक दूसरे से नफरत नहीं कर रहे होते। लेकिन खैर, देर आए दुरुस्त आए। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।